नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हो। यहाँ आपके सबसे पहले प्रश्नों का उत्तर दिया जाएगा। तो पहला प्रश्न है मैरिड लाइफ के रिगार्डिंग कि मैरिज होने के चांसेस कब हैं। तो यहाँ देख सकते हैं कि आपकी जो सबसे मेन सपोर्टिव लाइन यहाँ पर स्टार्ट हो रही है वो अराउंड 31 एंड 2 के मिड में हो रहा है और उसी पीरियड में multiple supportive line already exist कर रही है। तो जब बहुत सारी सहयोगी रेखा एक ही समय पर मौजूद होने लगती है तो उस करंट ईयर में मैरिज के सारे प्रोस्पेक्ट फुलफिल हो जाते हैं, यानी सारे योग मैरिज के बन जाते हैं। तो यहाँ पर उम्र 31 से 32 के मिड में 100% आपकी लाइफ में पार्टनर आने वाले हैं और बहुत सक्सेसफुल यहाँ पर आपकी मैरिड लाइफ रहेगी। रीज़न ये है कि एक तो सपोर्टिव लाइन जो होती है वो लाइफ में जितने भी स्ट्रगल, स्ट्रेसेस या बैरियर होते हैं किसी भी प्रकार के, उसको ओवरकम करते हैं, क्योंकि ये सारी रेखाएं किसी भी व्यक्ति के द्वारा सपोर्ट को दर्शा रही होती हैं या डिवाइन हेल्प को। और ऊपर से आपका जो शुक्र माउंट है वो डेवलप बहुत बढ़िया है। तो शुक्र जब डेवलप्ड होता है तो कभी भी पार्टनर को चूज़ करते समय या अपनी लाइफ में डिज़ायर एम्बिशन को फुलफिल करते समय कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ करना पसंद नहीं करते, क्योंकि शुक्र जब डेवलप्ड होता है तो प्लेजर की रिक्वायरमेंट या फिर हाई थिंकिंग अप्रोच जो है बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। इसलिए बहुत क्या इस, इस कंडीशन में कॉम्प्रोमाइजिंग नेचर नहीं होता है। इसलिए मैरिज में थोड़ा डिले हो रहा है, लेकिन जो पार्टनर रहेंगे वो बहुत ज़्यादा आपको सेटिस्फाइड रखने वाले, हैप्पी रखने वाले और फ्रूटफुल ओवरऑल मैरिड लाइफ का स्ट्रक्चर आपका रहेगा। तिल का फॉर्मेशन शुक्र पे होना बिल्कुल ख़राब होता है। इवन जुपिटर भी जब डेवलप्ड कम होती है या दबने लगती है तो मैरिड लाइफ में डिले होता है। तो ये तिल और जुपिटर अपना नेगेटिव रिस्पॉन्स तकरीबन दे चुके हैं, क्योंकि मैरिज के तमाम तरह के प्रोस्पेक्ट आपके लाइफ में अभी तक सक्सेसफुल हो नहीं पाए हैं। लेकिन अगेन इतना जो पेशेंस रखा है उसका बहुत फ्रूटफुल रिजल्ट आपको मिलेगा। इसीलिए यहाँ शुक्र भी डेवलप्ड है और सपोर्टिव लाइन भी स्ट्रॉन्ग है। अब यहाँ देखेंगे आप कि जब ये सपोर्टिव लाइन आ रही है तो आपकी लगातार प्रोग्रेस लाइन निकलना शुरू हो रही है। इसके पहले भी कुछ प्रोग्रेस लाइन है, लेकिन इसके बाद लगातार प्रोग्रेस लाइन निकल रही है और लाइफ लाइन में भी डिवाइडेशन हो रहा है, जो मल्टीपल ट्रैवलिंग्स या एक से ज़्यादा जगह पर रेसिडेंस या फॉरेन टूर को ज़्यादा इंडिकेट कर रहा है। प्रोफेशनल लाइफ के विषय में मैं बात करें तो अभी जो आपका स्ट्रगल चल रहा है वो इसलिए चल रहा है क्योंकि लाइफ लाइन से एक अनदर लाइन डिक्लाइन हो रही है। तो ये लाइफ में होने वाले ड्रास्टिक चेंज को या फिर स्ट्रगल स्ट्रेसेस को ही इंडिकेट करता है कि आपका स्थान में निश्चित रूप से परिवर्तन होना तय है, लेकिन वो अभी नहीं है। अभी आपका उम्र 30 के आसपास में है और यहाँ जो आपकी भाग्य रेखा में सीधा का सीधा जो परिवर्तन हो रहा है वो 33 के बाद में हो रहा है। तो 33 की उम्र के आसपास में अगर आप यहाँ परिवर्तन करते हैं तो आपको किसी प्रकार का रिग्रेट नहीं रहेगा, क्योंकि आपके पास अपॉर्चुनिटी बहुत बेहतरीन लेवल की आएगी। लेकिन अगर अभी आप अपने काम को छोड़ किसी दूसरे काम पर ज़्यादा ध्यान देंगे या फिर सेक्रीफाइस या स्ट्रगल को फेस नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं और ज़्यादा आपको स्ट्रगल स्ट्रेसेस अर्निंग के बिहाफ पे, फाइनेंस के बिहाफ पे करना पड़ सकता है। इसीलिए बहुत सूझबूझ के साथ कोई भी निर्णय लें, अन्यथा अभी कोई भी निर्णय ना ले, जो वर्क है उसी को कंटिन्यू करें तो ज़्यादा आपके लिए फ्रूटफुल रहेगा।
इसके बाद यहाँ जो आपकी अर्निंग है वो मैरिज के बाद भी कंटिन्यू रहेगी, आपका करियर कंटिन्यू रहने वाला, उसके रिगार्डिंग कोई स्ट्रेस या स्ट्रगल नहीं है। रिलेशन फैमिली के रिगार्डिंग ठीक नहीं रहते। एक तो ये तिल भी हो गया, तिल के कारण रिलेशन के संबंध में तकलीफ परेशानी आती है। और दूसरा ये है कि आपका जो हार्ट लाइन है वो सैटर्न पे ब्रेक हुआ है, तो सैटर्न पे जब ब्रेक होता है तो दूसरों का भला करने वाले या फिर दूसरों को अच्छा चाहने वाले होते हैं, लेकिन पहले अपने खुद के लाइफ को या पर्सनल सेटिस्फेक्शन होने के बाद जाकर दूसरों की मदद करते हैं। तो कई मरतबा लोग आपको यहाँ पर मतलबी भी समझ सकते हैं, लेकिन आप इतने मतलबी नहीं हैं। आपका नेचर ही है कि पहले खुद का पेट भरे तभी किसी और का भी भर पाएंगे। तो यहाँ पर जब सैटर्न पर हार्ट लाइन रुकती है तो ये व्यक्ति को थोड़ा career oriented, money minded, self centred बना देती है। और यहाँ आपका नेचर है इमोशनल और डेडिकेशन वाला भी है, लेकिन पहले खुद को ज़्यादा तवज्जो देने के कारण भी या अपने लाइफ को सेटल करने में बहुत ज़्यादा बिजी होने के कारण भी, और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ तिल होने के कारण भी थोड़े माइनर स्ट्रगल स्ट्रेसेस आपको आ रहे हैं आपके रिश्तों के रिगार्डिंग। लेकिन मैरिज के बाद कोई भी ये जो शिकायत है ये सारी चीज़ें ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि जो सपोर्टिव लाइन है वो इतनी ज़्यादा स्ट्रांगली बिहेव कर रही है, इवन शुक्र भी इतना अच्छा बिहेव कर रहा है कि आप अपने लाइफ में इतने बड़े पोजीशन या अथॉरिटी या इतने अच्छे खासे जीवन शैली में रहेंगे कि लोग ऑटोमेटिकली जुड़ना भी चाहेंगे, क्योंकि आप दूसरों को मदद कर पाने में या उनकी लाइफ स्टाइल बेटर कर पाने में उनकी मदद अच्छे से कर पाएंगे। तो इसीलिए मैरिज के बाद में कोई भी शिकायत जो भी है ये भी आपकी ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि मून Luck line भी अवेलेबल है। तो जब स्पाउस आते हैं तब कंफर्टेबिलिटी, लक और सेटिस्फेक्शन ये सारी चीज़ें इन्हेंस होती है। मून लक का ये बहुत अच्छा कनेक्शन पाया जाता है, इसलिए इसके रिगार्डिंग भी बिल्कुल बेफिक्र रहिए आप। फादर की प्रॉपर्टी के बारे में देखें तो यहाँ क्रॉसेस का साइन है तो इतना ईजिली तो नहीं मिल पाएगा। इवन फादर से भी जो संबंध है वो थोड़े यहाँ ठीक है या नहीं दिखा रहा है। करियर के रिगार्डिंग भी इवन अनसेटिस्फेक्शन, अनस्टेबिलिटी, इनसिक्योरिटी ये देता है क्रॉस का साइन। तो प्रॉपर्टी के बिहाफ पे जो इंडिकेशन है वो इतने फेवर में आपके नहीं है। और आपके जो पार्टनर है वो आप ही के फील्ड के रिगार्डिंग रहे ये भी कंफर्म नहीं है, क्योंकि सपोर्टिव लाइन जो आ रही है वो इस बात को दर्शाती है कि पार्टनर आपको वो मिलेंगे जो आपकी लाइफ को और बेटर करने या फिर आपकी लाइफ में तमाम तरह के स्ट्रगल स्ट्रेसेस को ख़त्म करने के लिए आएंगे। तो सेम प्रोफेशन से जब पार्टनर मिलते हैं तो इस कंडीशन में जो मून Luck line है वो डायरेक्टली सेटल होते हुए सैटर्न तक पहुंचता है और आपका यहाँ पर इमीडिएट स्टार्ट हो रहा है और इमीडिएट ब्रेक भी हो रहा है, इसलिए सेम प्रोफेशन से मिलने के चांसेस थोड़े से कम हैं। स्टोन या फिर सिटी के बारे में हैंड के द्वारा बताया नहीं जा सकता है, क्योंकि स्टोन या फिर जो सिटी है, जो प्लेसेस है वो मेनली कुंडली के द्वारा ही अध्ययन करके निकलता है। इसके अलावा अभी जो प्रेशर है या स्ट्रगल है वो इसीलिए है क्योंकि लाइफ लाइन में चेंजेस हो रहा है। इस स्ट्रगल को फेस कर लेते तो ज़्यादा अच्छी बात है, क्योंकि ये स्ट्रगल अगर फेस कर ले तो आगे कोई भी मेजरली स्ट्रगल स्ट्रेस नहीं आएगा। इसको अगर फेस नहीं किया तो कर्मा जो है वो पेंडिंग रह जाएंगे, तो आगे भी स्ट्रगल मिल सकता है और वो ना मिले, इसलिए अभी थोड़ा सा आपको पेशेंस रखना चाहिए।
अब यहाँ पर आते हैं आपके ओवरऑल पाम के स्ट्रक्चर के ऊपर। तो यहाँ देख सकते हैं कि फिंगर की लेंथ आपके पाम के कंपैरिजन में शॉर्ट है, जो एक fast decision making habit and जल्दबाजी व हड़बड़ी किस्म के व्यक्तित्व को दर्शाता है। इस कंडीशन में इंस्टेंट डिसीजन लेना, अपने थॉट्स पर बहुत जल्दी काम करने लगना, जिस बात से इंस्पायर्ड, मोटिवेटेड या इन्फ्लुएंस हुए हैं कुछ समय के अंतराल में वो काम करके दिखाना, पेशेंस बहुत कम होता है, एनर्जी लेवल ज़्यादा होता है, इसलिए अपने थॉट्स पर एक्शन लेने की टेंडेंसी बहुत जल्दी होती है। कई मरतबा बिना सोचे समझे किए गए काम या कहे गए बात से नुकसान ज़्यादा होता है। इसलिए खासकर जब भी कोई निर्णय लें तो प्रॉपर प्रो कॉन्स एनालिसिस के द्वारा ही लें, तो हर काम में आपके परफेक्शन या स्टेबिलिटी रहेगा। फिंगर के बीच में ऐसे गैप पैसे रुकने नहीं देते, बहुत खर्चीलापन और इंडिपेंडेंट नेचर एंड अप्रोच को यह क्रिएट करता है। लिटिल फिंगर के लेंथ शॉर्ट होने के कारण स्टेज फियर इशू और जो मनी मैनेजमेंट है वो वीक होता है। इसलिए इस कंडीशन में पैसा अपने पास ज़्यादा न रखते हुए इन्वेस्टमेंट पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए और कभी भी एक समय पर एक से ज़्यादा काम नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो मैनेजमेंट या पंचुअलिटी है वो वीक होने के कारण कमिटमेंट भी जो है एकदम इमीडिएट नहीं करना चाहिए, क्योंकि इन सब चीज़ों को फुलफिल करने में डिफ़िकल्टीज आती है। तो अगर एक समय पर एक ही काम करें तो हर काम में परफेक्शन या स्टेबिलिटी आपकी मेंटेन रहेगा। थर्ड एंड फर्स्ट फिंगर की लेंथ में फर्स्ट फिंगर की लेंथ ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो इस कंडीशन में ये रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकिंग नेचर देता है। तो जीवन में कभी किसी प्रकार की जिम्मेदारी लेने से पीछे नहीं हटते हैं और खुद के हार्ड वर्क के द्वारा, खुद के जिम्मेदारी लेने की प्रवृत्ति के द्वारा, क्योंकि बहुत कम उम्र से कंधों पर जिम्मेदारियां ज़्यादा आती हैं और अधिकतर काम खुद के दम पर करना पसंद करते हैं, किसी के सामने हाथ फैलाना पसंद होता ही नहीं है। भले ही खुद कितनी तकलीफ उठा ले, लेकिन अब कभी भी अपना दुख तकलीफ या ज़रूरत बहुत कम लोगों से आप साझा कर पाएंगे या फिर कर ही नहीं पाएंगे, क्योंकि सेल्फ रिस्पेक्ट ज़्यादा है, ईगो सेटिस्फाइड करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है तब जब फर्स्ट फिंगर की लेंथ ज़्यादा होती है। तो अब ये कॉम्बिनेशन सबसे अच्छा आपको प्रोफेशनल लाइफ के लिए ही है, क्योंकि जब फर्स्ट फिंगर की लेंथ स्ट्रॉन्ग होती है तो नॉलेज गेनिंग जो कैपेसिटी है बहुत अच्छा होता है, यानी ग्रेस्पिंग स्किल। और यही रीज़न है कि स्टडीज़ के माध्यम से, हार्ड वर्क के माध्यम से और बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लेने के माध्यम से बहुत अच्छे लीडर, एडवाइज़र, गाइडर, कंसल्टेंट या टीचर बनते हुए भी पाए जाते हैं, यानी हाई पोस्ट अथॉरिटी या टॉप लेवल मैनेजमेंट में पहुंचने के चांसेस ये ज़्यादा बढ़ा देता है। अब देखेंगे तो फिंगर के ऊपर आपकी सीधी खड़ी रेखाओं की श्रृंखला है जो फ्रेंडली नेचर एंड अप्रोच को दर्शा रहा है। तो हर परिस्थिति माहौल में अपने आप को ढालना, हर प्रकार के लोगों के साथ संबंध अच्छे रखना, ये भी नेचर है। और फिंगर के जो नोट्स है ये डेवलप क्लियर कट नहीं है, तो कंफ्यूजिंग माइंडसेट होता है, डिसीजन लेने में बहुत डिफिकल्टीज आती है, किसी न किसी व्यक्ति विशेष के गाइडेंस और सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है डिसीजन लेने के लिए। फेलेंजस और इंटरनल मार्क्स की स्थिति तकरीबन ठीक है, तो स्टेमिना, एनर्जी या रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़िया रहने वाला है। और थंब का साइज यहाँ पर आपका सशक्त व मजबूत है, जो कि हठी व जिद्दी किस्म के व्यक्तित्व को दर्शाता है। जल्दी किसी के सामने झुक नहीं पाते, सॉरी मुँह से निकलता ही नहीं है जल्दी। यव का जो चिन्ह है वो यहाँ पर है परंतु ओपन है, तो ये भी पैसा तो दे रहा है, रो, रोक नहीं पा रहा है, सेविंग इशू आपको रहेगा।
दूसरा, कंसिस्टेंट वर्क आपसे हो नहीं पाता है, रुक रुक करके काम करने की आदत आपके अंदर है। यव का चिन्ह है तो आलीशान घर का सुख मिल पाएगा आपको, ग्रेस्पिंग स्किल अच्छी रह पाएगी, अध्यात्म के माध्यम से पीस एंड हैप्पीनेस मिल पाएगा और तथ्यों के साथ अपने बात को कहने सुनने की आदत है आपके अंदर, क्योंकि सीधी खड़ी रेखा सेकंड फ्लेंज पर ज़्यादा है। पाम का स्ट्रक्चर जब रेक्टेंगुलर होता है तो हाई थिंकिंग एंड अप्रोच होती है और इस कंडीशन में impatient type of nature personality भी क्रिएट करता है। नीचे का एरिया ज़्यादा डेवलप्ड होने के कारण मनमौजी किस्म का नेचर होता है। रूल्स रेगुलेशन डिसिप्लिन मेंटेन करने में डिफिकल्टीज आपको आएगी। जुपिटर माउंट के ऊपर जब भी आड़ी रेखा होती है स्पिरिचुअल कनेक्शन देता है, आध्यात्मिक रुचि देता है, दानवीर दयालु किस्म की प्रवृत्ति देता है। तो चाह करके भी बुरा किसी का नहीं कर पाएंगे। थोड़ा ये एरिया कम ले रहा है इसलिए मैरिड लाइफ में थोड़ा देरी दे रहा है, बाकी आपकी मैरिड लाइफ अच्छी रहेगी, प्रोफेशनल लाइफ अच्छी रहेगी, तमाम तरह का सुख सुविधा धन लाभ आप अपने जीवन में उठा पाने में सक्षम रहेंगे। भाग्य की स्थिति ऐसी है कि इसमें भी लगातार परिवर्तन हो ही रहा है, लेकिन एक बहुत अच्छा चिन्ह यह है कि फिश सिंबल के साइन के साथ आपका भाग्य रेखा का उद्गम है, यानी आपके जन्म के बाद आपके घर परिवार में सुख सुविधा समृद्धि बहुत बड़ा है और आप जिस घर में जाएंगे वहाँ पर भी प्रगति बहुत होगा। आपका भाग्य दूसरों के लिए बहुत अच्छा है, जैसे आपके पिता, भाई बंधु और स्पाउस। यहाँ जो Luck line की आपकी जो स्थिति है वो 33 से ही स्ट्रांग हो रही है, इसलिए जो भी मन लायक काम है आपका उम्र तकरीबन 33 से ही अच्छा हो पाएगा। एक धन हानि का योग आपको इन फ्यूचर 37 में आ सकता है और उसके बाद प्रोफेशनल लाइफ में चेंजेस होने के चांसेस उम्र 40 और 42 के मिड में है। अब यहाँ पर जो अनदर लाइन है वो यहाँ पर सैटर्न से कनेक्ट कर गई है, तो एट द एंड आप अपने लाइफ में सेटिस्फाइड 100% हो पाएंगे और सारे desire and ambition definitely fulfil होंगे। जो एक अनदर आड़ी रेखा है थोड़ा सा मूडी नेचर देता है, अदरवाइज सैटर्न के रिगार्डिंग कोई ज़्यादा कमी या परेशानी आपके हथेली में नहीं है। सूर्य की स्थिति में जब भी ऐसे क्रॉसेस बनते हैं तो जो पढ़ाई लिखाई की होती है उसके अलावा किसी दूसरे स्ट्रीम के रिगार्डिंग काम करते हुए पाए जाते हैं, यानी पढ़ाई लिखाई ऐसा लगता है कि प्रॉपरली काम नहीं आ पा रही है। दूसरा जो प्रेशर है या स्ट्रगल है करियर में रहता ही ज़्यादा रहता है इस कंडीशन में, क्योंकि क्रॉस इस बात को दर्शा रहा होता है कि कर्माज एक तो पेंडिंग है, इसीलिए इतना स्ट्रगल स्ट्रेस उठ, उठाना पड़ रहा है। पिता का कारक है इसलिए उनसे वैचारिक अनबन मतभेद मिल रहा है। बॉसेस से भी व्यवहार ठीक नहीं रहेगा, उनसे भी जो रिश्ता है उतना मजबूत नहीं रह पाएगा तब तक जब तक सूर्य का रेमेडी ना परफॉर्म किया जाए। और जितना एक्सपेक्ट करते हैं कि क्रेडिट मिले, रिस्पेक्ट मिले, तवज्जो मिले, वैल्यूज़ मिले, वो नहीं मिल पाता है जब तक क्रॉस रहता है। तो ये सारी चीज़ों में सुधार कब होगा? जब आप इसका रेमेडी परफॉर्म करेंगे और इसका रेमेडी आपको व्हाट्सएप पर सजेस्ट कर दिया जाएगा। इसलिए इसके रिगार्डिंग भी ज़्यादा चिंतित ना होए। कई मरतबा बेबुनियाद इल्ज़ाम लगता है, अच्छा करने जाते हैं बुरा हो जाता है, इंटेंशन सही रहती है, सामने वाला समझ कुछ और लेता है, ये सब इस क्रॉस के कारण ही होता है। मरकरी की स्थिति आपकी डेवलप्ड अच्छी है तो सीखने, समझने और बातों को याद रखने की सक्षमता ये बहुत अच्छी देता है।
कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत स्ट्रॉन्ग होती है, मल्टीपल लैंग्वेजेस का नॉलेज बिल्ड होता है, कॉन्फिडेंस लेवल बूस्ट होता है। और इस कंडीशन में जो फाइनेंस हुआ या फिर जो मैनेजमेंट हुआ, शेयर मार्केट हुआ, सडन गेन इनकम्स हुए, ये सारे जो सोर्सेज हैं इनके द्वारा लाभ बहुत अच्छा मिल पाता है। तो एज अ कंसल्टेंट या एज अ मीडिएटर या एज अ ट्रेडर अगर आप पार्ट टाइम कोई वर्क करेंगे तो ये आपके लिए ज़्यादा फ्रूटफुल बेनिफिशियल रहेगा, क्योंकि इससे लाभ के आसार आपके बढ़िया हैं। प्योर बिजनेस में जाने का सजेशन इसलिए नहीं दिया जा रहा है क्योंकि थोड़ी फिंगर भी एक शॉर्ट है और जो मरकरी लाइन है वो बहुत स्ट्रॉन्ग नहीं है, लेकिन मरकरी माउंट बहुत स्ट्रॉन्ग है, इसलिए इस कंडीशन में जो सेंस ऑफ ह्यूमर है वो भी इवन बहुत बढ़िया देखने को मिलता है। हाजिर जवाबी इस कंडीशन में होने लग जाता है। हृदय रेखा से रेखा जब नीचे की तरफ आए तो डेफिनेटली रिलेशन डिस्टर्ब हो सकते हैं आपके फैमिली के रिगार्डिंग, लेकिन आप अपने फैमिली को बहुत ज़्यादा तवज्जो भी देते हैं या उनको जीवन में बहुत सुख दे पाने में सक्षम रहेंगे, क्योंकि ये रेखा मातृभक्त बनाती है, तो घर परिवार के लिए बहुत ज़्यादा डेडिकेशन देता है ये रेखा। हृदय रेखा में देखेंगे तो इसमें से बहुत सारी छोटी छोटी रेखाएं नीचे जा रही है जो इमोशनल सेटबैक देता है या इमोशनल हर्ट जब होते हैं तब ऐसी रेखाएं आती हैं। लेकिन आपका नेचर है हिडन टाइप का, इसलिए आप अपने इमोशन को ज़्यादा शो नहीं करेंगे। आपका love, care and attachment and expectation बहुत होता है, लेकिन आप शो ही नहीं करते हैं। तो इस कंडीशन में अपने रिलेशन जितने भी हैं उसको बहुत ज़्यादा प्योर रखें या फिर उसमें ट्रांसपेरेंसी बहुत ज़्यादा रखने की कोशिश करें। ज़रूरी नहीं है कि दस रिलेशन एक साथ निभाइए, एक दो ही निभाइए, लेकिन जब ये ट्रांसपेरेंसी रखेंगे, अपने हाले दिले जो है बयां करने लगेंगे या फिर बहुत ज़्यादा हिडन ना रहते हुए एक प्रकार से ओपन माइंडेड या फिर ओपन हार्टेड यहाँ हो जाएंगे, तो ये जो हार्ट लाइन का थोड़ा जो इशू आ रहा है, जैसे बातें मन में रहना, मन में रह रह के बढ़ना, इमोशनल हर्ट या मूड स्विंग जैसे इश्यूज, ये मोस्ट प्रोबेबली आपके ओवरकम बहुत जल्दी हो जाएंगे, ख़त्म ही हो जाएंगे। यहाँ पर माइंड लाइन का स्ट्रक्चर में देखेंगे तो यह साफ साफ दिख रहा है कि बचपन ठीक नहीं रहा आपका। खासकर उम्र तेरह से लेकर के सोलह का पीरियड तो और ज़्यादा डिस्टर्बिंग था, क्योंकि आइलैंड का फॉर्मेशन है और आइलैंड हेल्थ, फैमिली, माइंड सबके रिगार्डिंग स्ट्रेस देता है। माइंड और लाइफ लाइन में जो इंडिपेंडेंसी है वो हुई है सत्रह के आसपास में, और इसी पीरियड से आपने बहुत ज़्यादा बागडोर संभाला है या खुद के दम पर ही काम करना शुरू किया है अधिकतर। और माइंड लाइन का जो फॉर्मेशन है वो लॉन्ग है, तो ये लॉन्ग हार्ड डीप स्टडीज़ कराता है या स्टडीज़ के द्वारा बहुत अच्छा ग्रोथ दिलाता है। Straight mind line to the point बात करने के योगों को भी निर्मित करता है और इस कंडीशन में बहुत ज़्यादा ही करेजियस टाइप का नेचर होता है, क्योंकि आउटर मार्स से कनेक्टेड है, तो हिम्मत नहीं हारते इस कंडीशन में। जितनी भी रेखाएं हैं जो मरकरी की तरफ जा रही है या सूर्य को देख रही है, ये सारी रेखाएं खुद के द्वारा लिए गए डिसीजन से मिलने वाले लाभ को इंडिकेट कर रहा है। तो अर्निंग हुआ या ओवरऑल लाइफ में ग्रोथ हुआ, वो आपका बहुत अच्छा है यहाँ पर, उसके रिगार्डिंग आप बेफिक्र रहिए। और आप मेंटली हैं ही इतने स्ट्रॉन्ग कि सारे प्रेशर आप इजीली हैंडल टेकल कर सकते हैं। जो अनदर ये सारी लाइन है, ये मंगल से आई हुई, ये सब हिम्मत देती है।
तो बुद्धिमत्ता, सीखने समझने की सक्षमता, इंटेलिजेंसी, नॉलेज एंड मेमोरी, इसके रिगार्डिंग कोई कमी या परेशानी आपके माइंड लाइन पर नहीं है। हाँ, यहाँ मेंटल लेवल का स्ट्रेस अनदर वापस दिखा रहा है 23 और 4 के इसके आसपास तक। और अभी के पीरियड की भी बात करें तो राहु का इन्वॉल्वमेंट है, तो इल्यूजन बहुत हो रहा है, डिज़ायर बहुत ज़्यादा है जो फुलफिल नहीं हो पा रहा है, बेफिजूल की भागा दौड़ी ज़्यादा हो रही है, लेकिन ये स्ट्रगलिंग पीरियड ज़्यादा लंबे समय तक नहीं रहेगा। Most probably hard to hard 8 to 10 months और रह सकता है, दैट्स इट. क्योंकि जो प्रोग्रेस लाइन है वो बहुत अच्छी लेवल की निकल रही है लाइफ लाइन से, और लाइफ लाइन को जो एक प्रकार से स्ट्रक्चर है या जो क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा सुधरा हुआ दिख रहा है इसके बाद से। लाइफ लाइन का जब शाखा शुक्र की तरफ झुक रहा होता है तो इस कंडीशन में फैमिली से ज़्यादा दूर नहीं रह पाते और लंबी आयु भी रहती है और शुक्र को अच्छा मिल, एरिया मिल जाता है तो luxuries, comfort, royalty, standard of living, आलीशान घर और कार, बंगलो, सबका सुख 100% मिलता है। जैसा कि यहाँ पर तिल है और ये माउंट दबा हुआ है तो डेफिनेटली स्टार्टिंग मैरिड लाइफ में सेक्रीफाइसेस ज़्यादा रहेगा, बट ओवरऑल मैरिड लाइफ देखी जाए बहुत बढ़िया यहाँ पर या फैमिली लाइफ आपकी रहेगी। इसके अलावा यहाँ पर भी देख सकते हैं कि जो मंगल का क्षेत्र है उसमें से बहुत सारी रेखाएं निकल रही हैं, तो थोड़ा बहुत ये सिबलिंग्स के द्वारा स्ट्रगल स्ट्रेस देता है या एग्रेशन देता है, बट शुक्र की जो ओवरऑल स्थिति वो बढ़िया है। शुक्र जब अच्छे होते हैं हथेली में या डेवलप ज़्यादा होते तो इस कंडीशन में फैशन, ब्यूटी डिज़ाइनिंग या इंटीरियर डिज़ाइनिंग के प्रति इंटरेस्ट या नॉलेज अच्छा होता है। केतु का पोजीशन ठीक है, फिश सिंबल का साइन है तो सडन गेन और प्रोग्रेस आपकी लाइफ में होने वाला है। और यहाँ पर जो मरकरी लाइन की स्थिति वो थोड़ी और अगर स्ट्रॉन्ग हो देन आफ्टर पैसा अच्छा रुकेगा। सूर्य की रेखा मजबूत हो रही है तो definitely power, position and authority आपके लाइफ में अराउंड 34 के बाद से बढ़ेगा। चंद्र की स्थिति ठीक है तो internal peace and happiness marriage के बाद 100% मिलेगा आपको। लेफ्ट हैंड में देखेंगे तो माइंड लाइन के एंड में बायफोर का साइन है जो इंटेलिजेंसी और क्लेवर एटीट्यूड मेंटेलिटी को ज़्यादा बिल्ड करता है। सैटर्न पर हार्ट लाइन रुकी हुई है तो freedom type of nature and personality create करता है। किसी भी प्रकार के बाउंडेशन में रहना आता ही नहीं है, रह ही नहीं पाते। और जो सपोर्टिव लाइन है वो स्ट्रांगली बिहेव कर रही है तो इस कंडीशन में आने वाले समय में बहुत अच्छे लोगों से आपके कनेक्शन या जो रिलेशन है बहुत स्ट्रांगली बिल्ड हो जाने वाले रहेंगे। और फॉरेन लैंड से काम करने के या जन्म स्थान से दूर रहने के जो अवसर है वो आपकी लाइफ में थोड़े ज़्यादा आने वाले समय में आएगा। आने वाला समय अर्थात 32, 34, 36 इन सभी एजेस में। तो ये थी सबसे महत्वपूर्ण बातें आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।